His first flight, his first flight है। तो आइए अब शुरू करते हैं। The young seagull was alone on his ledge. एक ऊंची चोटी पे, पहाड़ी पे एक यंग सीगॉल जो था वह खड़ा था। ऐसा कह सकते हो एलोन है, अकेला था। सीगॉल हो गया पक्षी। His two brothers and sister had already flown away the day before. उसके दो भाई और एक सिस्टर जो है ऑलरेडी वो वहाँ से उड़ चुके थे। He had been afraid to fly with them. तो जो यंग सीगॉल जो था उसे उनके साथ जो उड़ने में डर लग रहा था। Somehow when he had taken a little run forward to bring the ledge and attempt to flap his wing he became afraid. और जब भी वह कोशिश करता था उड़ने का, तो जब वह उड़ता, उड़ने का प्रयास करता था और जब वो आगे बढ़ता था तो वो क्या होता था कि पहाड़ी से ऊंचाई को देखकर वो डर के मारे फिर से रुक जाता था। The sea stretched down beneath and it was such a long way down, miles down. वो ऊंचाई से समुद्र को देखता था जब यंग सीगॉल, तो उसे या रियलाइज होता था कि बहुत दूर दूर तक जो है समुद्र ही समुद्र फैला हुआ है, इसीलिए वो डर के मारे वह नहीं उड़ पाता था। He felt certain that his wings would never support him, so he bent his head and run away back to the little hole under the ledge where he slept at night. तो इस डर के मारे उसके अंदर इस तरह का डर था कि जब वो उड़ने का प्रयास करेगा तो उसके पंख जो हैं उसका सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, उसके पंख जो है फेल हो जाएंगे। इस डर से वो क्या करता था, फिर पीछे से बैक हो जाता था और जिस होल में जब वो रहता था, सोता था जहाँ पे, वहाँ पे जाकर फिर से वो बैठ जाता था और इसके ब्रदर एंड सिस्टर जो है आराम से आसमान में उड़ते थे। Each of his brother and sister run to the brink, flap their wings and flew away. तो इसके भाई और बहन जो है बारी बारी से सब जो है अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए इसके पास से आके गुजरते थे, उड़ते थे, जाते थे। He failed to muster up courage to take the plunge. वो ऐसा इसलिए करते थे ताकि इसके भाई जो है या जो यंग सीगॉल जो है इसको भी अंदर से थोड़ा मतलब हिम्मत आवे और ये भी उड़ सके। His mother and father came to around calling to him, surely threatening to let him serve unless he flew away. तो उसके मदर और फादर जो है बारी बारी से इसके पास आते थे और इसे कहते थे, इसे अपने लैंग्वेज में पुकारते थे ताकि ये भी साथ में उड़े, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता था। ये जो पक्षी का आप लोग देख रहे हैं फिगर, यही सीगॉल, इसे ही सीगॉल कहते हैं, जो कि समुद्री पक्षी होता है।
But for the life of him he could not move. बारी बारी प्रयास करने के बाद भी जो है वो यंग सीगॉल जो है मूव नहीं कर रहा था, उड़ नहीं रहा था। और चूंकि इस चैप्टर का नाम ही है his first flight, उसकी पहली उड़ान, सो वह सीगॉल उड़ने में हिम्मत नहीं दिखा पा रहा था। और बारी बारी से ये जो सीगॉल के ब्रदर हैं, सिस्टर हैं, पेरेंट्स हैं, बार बार कोशिश कर रहे थे। आगे स्लाइड में आते हैं। That was twenty four hour ago since nobody had came to near him. लगभग ट्वेंटी फोर आवर हो चुका था, कोई भी जो है इस सीगॉल के पास नहीं आ रहा था। फिगर में जैसा कि दिख रहे हैं, ऊंचाई पे एक सीगॉल बैठा हुआ है, उस बगल में दो पक्षियाँ उड़ रहे हैं। तो ब्रदर सिस्टर या पेरेंट्स हो सकते हैं और बारी बारी से इसके पास आते हैं हिम्मत देने के लिए, तुम उड़ो, लेकिन ये उड़ाई नहीं उड़ पाता है। तो लगभग चौबीस घंटा हो गया था, चौबीस घंटा से इसके पास कोई नहीं आया था। आगे के स्लाइड में आते हैं। He had not eaten since the previous, पिछले रात से उसने कुछ नहीं खाया था। There was not a single scrap of food left, एक खाने का एक टुकड़ा भी इसके लिए नहीं बचा था। He then trotted back and forth trying to find some means of reaching his parents without having to fly. तो ये कोशिश कर रहा था कि बिना उड़े हुए इसके माता पिता के आसपास ये पहुंच जाए। अब मतलब वो माता पिता जब उड़ के आसपास से गुजर रहे थे तो उनसे इसे कुछ बिना उड़े हुए ही, बिना मेहनत के ही खाने को मिल जाए। Between him and his parents there was a deep wide chasm, लेकिन इस सीगॉल और उसके पेरेंट्स के बीच में बहुत ज़्यादा गैप था, जिसके कारण चोटी को उस पार यह नहीं जा पा रहा था। कहने का मतलब जो हुआ, जो पेरेंट्स जो है चोटी के कुछ नज़दीक तक आते थे और फूड दिखाते थे ताकि फूड के लालच में ये जंप करे, फ्लाई करे, लेकिन ये नहीं करता था। He saw his two brothers and sister lying on the plateau dozing. His father were preening the feathers on his back. यह दूर से ही दिख रहा था कि इसके दो भाई हैं और एक बहन है, आराम से एक जगह बैठे हुए हैं। प्लेटू मतलब होता है बीच का जगह, पानी के बीच में जो होता है बैठने वाला जगह। His mother was preening the feathers on his back, और इसकी माता जो है इसके पिताजी के पीछे थी। Only his mother was looking at him, सिर्फ इसकी माता ही जो है सिगौल के उसकी तरफ देख रही थी। Now and again she tore a piece of fish that lay her feet and then scraped each side of her beak on the rock. The sight of food maddened him. अब क्या था, वो लोग एक फीस को, मतलब एक फीस का वो लोग भोजन कर रहे थे, फीस को पूरी तरह से पैर में दाब कर और फाड़ कर खा रहे थे, जैसा कि पक्षियाँ करती हैं, और ये सारा चीज़ यह देख रहा होता है। He uttered a low cackle, his mother cackled too and look over at him. तो मछली देखकर जो है सीगॉल जो है थोड़ा सा आवाज़ निकालता है, इसे देखकर उसकी माता भी आवाज़ निकालती हैं। Ga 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 he cried beckoning her to bring him over some food. गा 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 बोल के ऐसा है कि वो कुछ फूड मांग रहा होता है, रिक्वेस्ट करता है कि मुझे कुछ खाने को दे दिया जाए। अब जो है गाँव उल्लाह सी स्क्रीम्ड बैक, इसकी माता जो है गाँव उल्लाह बैक करके उधर से वो पुकारती हैं। But he kept calling and after a minute, वो बुलाती है सिगौल को जो उड़ के आओ और खा लो, लेकिन कुछ ही मिनट बाद ही uttered a joyful scream, यह सिगौल जो है खुश हो जाता है क्योंकि यह देखता है कि his mother had picked up a piece of fish and was flying across to him with it, और उस फ़िश के टुकड़े को लेकर इसके तरफ उड़ते हुए आ रही हैं। इसे देखकर सिगौल खुश हो जाता है। He leaned out early tapping the rock with his feet. यह पूरी तरह से यह जो है जो जो चोटी जो है फिगर में देख रहे होंगे उस किनारे पे ये आ जाता है, trying to get nearest to her, ताकि माता के पास अपने पहुंच जाए। But when she was just opposite him she halted her legs hanging near her wings. लेकिन जैसे ही उसकी माँ उसके नज़दीक आती है अपना पंख फैलाना बंद कर देती है, पैर को नीचा कर लेती है। एंड हर विंग्स, जैसा कि फिगर में आप लोग देख रहे हैं, जब अपने पंख पंख पैर विंग्स सभी चीज़ों को क्या कर लेती है माता, रोक लेती हैं और इसके पास नहीं पहुंच पाती हैं। तो इसका अगले पार्ट में इसके आगे अब पढ़ाएंगे, तब तक यहीं तक आप लोग इसको एक बार दो बार ऑनलाइन पढ़ लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।